Heat pumps. Heat pump क्या होते हैं? नाम से पता चल रहा है, वो हीट को पंप कर देते हैं। हीट से चलने वाले पंप नहीं, हीट से चलने वाला पंप एक्चुअली हीट इंजन ही रहेगा, क्योंकि वो हीट को as a energy source use कर रहा है, उससे कुछ काम कर दे रहा है, तो वो तो हीट इंजन बन गया। Heat Pump पानी को वजह से पंप करते हैं ना, नीचे से ऊपर पहुंचाते हैं, अपने आप तो पानी नीचे से ऊपर नहीं जाता, उसको पंप करना पड़ता है। ऐसे लिए हीट भी अपने आप कोल्ड टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर पे नहीं जाती, उसे पंप करना पड़ता है। कहाँ देखते हैं हम ये? हमारे रेफ्रिजरेटर्स में, है ना। Refrigerator के अंदर ठंडक होती है, बाहर गर्मी होती है, और उसमें हम कोई नई चीज़ रख देते हैं तो यहाँ पर गर्म होती है वो, लेकिन उसमें से हीट निकाल करके वो बाहर फेंक देता है और यहाँ पर सब कुछ ठंडा रहता है। हीट को पंप किया जा रहा है लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पे। अभी किस तरीके से काम करता है देखो, हमें पढ़ने हैं ideal reversible heat engines and heat pumps. तो एक्चुअली जो हमारा हीट इंजन होता है वो रिवर्सिबल है और उसी को आप उल्टे डायरेक्शन में चला दोगे तो वो बन जाता है हमारा Heat Pump. देखते हैं कैसे। हमारे पास देखो एक होता था यहाँ पर इस तरीके से टी हॉट, और मान लो यहाँ पर होता था हमारे पास टी कोल्ड। यहाँ पर हमारे पास एक हीट इंजन इस तरीके से लगा था, यहाँ पर थोड़ी सी हीट एब्जॉर्ब करी जाती थी, कुछ रिजेक्ट कर दी जाती थी, यहाँ से हमें मीनिंगफुल वर्क मिलता था। हम क्या बोलते थे यहाँ पर, Q1 है, ये है हमारे पास Q2, और हमें कुछ वर्क मिला है। ऑलराइट, इसी प्रोसेस को अगर मैं उल्टा कर दूं, क्योंकि रिवर्सिबल है, है ना, अब मैं यहाँ पर कुछ वर्क ऐड करता हूँ इस तरीके से, और यहाँ से इस तरफ हीट जाती है, ये इस पर हो जाएगी Q1 और ये इस तरफ निकलेगी Q2। थोड़ा यहाँ पर कंफ्यूजिंग हो सकता है, Q1 Q2 हो गया, तो मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूँ Q in, this is Q out. ठीक, हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स हमेशा वैलिड होता है। तो देखो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, हीट जो अंदर आई है वो बाहर जाने वाली एनर्जी के बराबर होगी। फर्स्ट लॉ के हिसाब से मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, Q in is equal to Q out plus W। क्या यहाँ पर भी फर्स्ट लॉ वैलिड होगा? ऑफ कोर्स होगा। यहाँ पर जो हीट इस तरफ जा रही है और ये हमने वर्क ऐड किया है, दोनों मिलकर के Q2 के बराबर होने वाले थे। यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, work plus Q1 is equal to Q2। बहुत ही सिंपल। हीट इंजन के केस में हम एफिशिएंसी डिफाइन करते थे, क्या होती थी, एफिशिएंसी इज इक्वल टू हमारे पास कितना वर्क हुआ है डिवाइडेड बाय कितनी हीट हमने सप्लाई करी। अच्छा, यहाँ से देखो वर्क होता था Q in minus Q out, है ना, तो होता है Q in minus Q out divided by हो जाता था Q in, और इसकी वैल्यू हो जाती थी one minus Q out upon Q in. और हमने डेरिवेशन से देखा था ये था one minus T cold upon T hot.
सिमिलरली यहाँ पर यहाँ पर भी देखो हम कुछ चीज़ डिफाइन कर सकते हैं एफिशिएंसी जैसी, है। एफिशिएंसी अगर आप निकालना चाहो तो यहाँ पर भी ऐसी कैलकुलेशन करोगे, ऐसा कुछ रिजल्ट आप निकाल सकते हो। लेकिन यहाँ पर एफिशिएंसी पता करना हमारा इंटरेस्ट नहीं है। हम क्या पता करना चाहते हैं, हमसे बोला जाएगा मुझे इतनी हीट निकालनी है, उसके लिए कितना वर्क मैं दे दूँ, है ना। यहाँ पर हम इन दोनों के रेशियोज़ को देखते थे, अब हम इन दोनों के रेशियोज़ को बात करेंगे। तो यहाँ पर मुझे एक नई टर्म डिफाइन करनी पड़ेगी। कैसी टर्म होगी वो? मान लो मैं यहाँ से एक जूल वर्क करता हूँ और उसके कारण यहाँ से पाँच जूल एब्जॉर्ब होती है और यहाँ पर सिक्स जूल ऊपर चली जाती है। तो मैं क्या बोलूँगा, मैंने वन जूल दिया, उससे मुझे फाइव जूल, हमें तो यहाँ ठंडा करने वाली हीट से मतलब है, ये क्या हो रहा है, ये तो हमारे काम की नहीं है, हम काम तो ठंडा करना चाहते हैं ना, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। तो मैं बोलूँगा वन जूल से फाइव जूल हीट एक्सट्रैक्ट हो गई। तो मैं बोलूँगा यार इसकी परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया है कि वन जूल देता हूँ और फाइव जूल एक्सट्रैक्ट हो जाती है। तो यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं कोफिशिएंट, कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, है ना, जिसको बीटा से डिफाइन किया जाता है। सीओपी भी आप इसको लिख सकते हो, coefficient of performance is equal to हमने कितनी एनर्जी निकाल दी और कितना हमने वर्क किया था उसका रेशियो वो हो जाता है क्यू वन अपॉन डब्ल्यू। अब इसको सिंप्लीफाई करना है, तो इसको सिंप्लीफाई कैसे करूँ, यहाँ से मैं लिख दूंगा work done is equal to Q two minus Q one, तो ये हो जाता है Q one upon Q two minus Q one. और यहाँ पर भी आप सेम डेरिवेशंस कर सकते हो, आपको सेम रिजल्ट मिल जाएगा। और वो रिजल्ट एक्चुअली क्या होता है, ये देखो ये क्यू वन क्या है, कोल्ड वाले टेम्परेचर से हीट ली गई थी, तो क्यू वन क्या है, कोल्ड वाले टेम्परेचर से हीट ली थी, तो यहाँ पे आ जाता है हमारे पास टी सी। क्यू टू क्या है, जो हॉट रिजर्वायर पे हीट छोड़ी गई है वो हो जाता है हमारे पास T H minus T C. तो सी ओ पी की वैल्यू हो जाती है, देखो इसको मैं लिख दूंगा temperature of cold upon delta T. Efficiency की वैल्यू हो जाती है delta T upon T hot. यही दो हमारे सबसे ज़्यादा काम के फॉर्मूले हैं, आपको बस ये दो फॉर्मूले याद रखने। अच्छा, हमारे पास ये देखो टी हॉट और टी कोल्ड के बीच में ऑपरेट कर रहे हैं। आप एक्चुअली ईटा और बीटा दोनों के बीच में भी रिलेशन ला सकते हो। आप इसको डेराइव करोगे तो आ जाएगा beta is equal to one minus eta upon eta, है ना। अगर सेम ही हीट इंजन को मैं कन्वर्ट कर दूँ Heat Pump में तो मेरे पास ये वाला रिलेशन वैलिड होता है। आपको फिर से मैं याद दिलाना चाहूँगा, हमारे पास था एक केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, वो बोलता है कि पूरी की पूरी हीट एनर्जी को हम वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, थोड़ी सी हीट हमें इधर रिजेक्ट करनी पड़ेगी।
और दूसरा था हमारा क्लॉशियस स्टेटमेंट, वो बोलता है कि हमारी हीट अपने आप कोल्ड से हॉट में ट्रांसफ़र नहीं होगी, हमें कुछ एक्स्ट्रा वर्क उसमें ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें सेकेंड लॉ की एप्लीकेशन देखने को मिलती है। हमारे को सिर्फ ये दो फॉर्मूले याद रखने से हमारे सारे के सारे सवाल सॉल्व हो जाएंगे। बहुत ही आसान ये फॉर्मूले हैं ना, डेरिवेशन हमने कर ही लिया। अब कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। At an ambient temperature of 42 degrees Celsius, a refrigerator can maintain 2 degrees Celsius inside its closed chamber by absorbing 200 joule per second from the perishable products. How much electric power does it consume? बड़े भारी भारी शब्दों का यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, तो देख के लग रहा है क्वेश्चन बड़ा मुश्किल है, लेकिन एक्चुअली बहुत आसान है। इस तरह के जब भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम हमेशा डायग्राम बनाएंगे। हमारे पास हमेशा एक टी हॉट होता है जो कि इस केस में है 42 डिग्री सेल्सियस, और हमेशा एक टी कोल्ड होगा जो है इस बार 2 डिग्री सेल्सियस। क्या मैं इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लूँ? नहीं तो मेरी गलती यहीं हो जाएगी। सबसे पहले इसको केल्विन में कन्वर्ट करोगे 273 प्लस 42 करोगे तो 275, 5 9 1 1 5 315 केल्विन हमारे पास यहाँ जाता है, ये जाता है 275 केल्विन। ओके, इस बार हमारा Refrigerator है यहाँ पर, तो इस तरीके से Refrigerator होगा। इसमें हम कुछ वर्क करते हैं, उसके कारण यहाँ से हीट ऊपर जाती है और फिर इस तरीके से ऊपर जाती है। अब लिखा है यहाँ पे पेरिशेबल। पेरिशेबल क्या होता है? कोई भी जो चीज़ पेरिश हो जाए, है ना, तो हमारे केस में हम जब बात करते हैं तो फल सब्जियाँ वो सड़ जाते हैं थोड़े टाइम बाद, तो उनको हम फ्रिज के अंदर रखते हैं। उन पेरिशेबल से 200 जूल पर सेकेंड एब्जॉर्ब करता है यहाँ पर। ये है हमारा 200 जूल पर सेकेंड। तो इस बार एक्चुअली हमें हीट एनर्जी नहीं दी है, हीट एनर्जी पर सेकेंड की टर्म्स में हमसे बात कर ली है। तो रेशियोज तो सेम ही रहने वाले हैं ना, एक सेकंड में बस वो बात कर रहे होंगे हम। ऑलराइट, हमसे पूछा गया है कि how much electric power does it consume, तो हमें यहाँ पर वर्क पता करना है। ऑलराइट, क्या मुझे पता है बीटा की वैल्यू वो क्या होती है, फॉर्मूला क्या है? वो होता है टेम्परेचर डिवाइडेड बाय डेल्टा। कौन सा वाला टेम्परेचर है, टी हॉट है या टी कोल्ड है? याद रखने का तरीका बताता हूँ। बीटा होता है रेफ्रिजरेटर्स के लिए, Refrigerator में हम चीज़ें ठंडी करते हैं तो यहाँ पे एक्चुअली टी सी होता है। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है। जल्दी से मैं बीटा की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो बीटा की वैल्यू हो जाती है टी सी है हमारा 275 केल्विन में आएगी ये वैल्यू, राइट, और डेल्टा टी है हमारे पास 40 केल्विन। यहाँ से इसकी वैल्यू जो भी आ जाएगी, चलो अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं। ऑलराइट, अब मुझे हमारी पावर यहाँ की पता करनी है। अगर ये एक पावर है, ये है ना 200 जूल पर सेकेंड क्या होता है, 200 वॉट है।
और ये हमारे को पता करना है। बीटा एक्चुअली होता क्या है, बीटा कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, वो क्या होता है, यहाँ से जो पावर एक्सट्रैक्ट करी है और ये जो हम कहते हैं उसका रेशियो होता है, है ना। कितने पावर में कितना ज़्यादा मुझे यहाँ पर एब्जॉर्ब करने को मिल रहा है, राइट। मैं ये लिख दूंगा this is equal to beta is equal to Q absorbed divided by work, which is equal to, अगर मैं पर सेकंड की बात कर दूँ तो ये हो जाता है 200 डिवाइडेड बाय पावर, इसकी जो भी पावर है, और इसकी वैल्यू आ जाती है हमारे पास 275 डिवाइडेड बाय 40। तो यहाँ से पावर की वैल्यू आ जाती है सीधे सीधे 200 into forty divided by 275, which is approximately equal to 29.1 watt. तो ये एक्चुअली बहुत ही कम पावर कंज्यूम कर रहा है, सिर्फ लगभग 30 वॉट की हम पावर सप्लाई करते हैं और उससे यहाँ से 200 वॉट एब्जॉर्ब हो जाता है। अब इसमें आपसे और एक सवाल पूछा जा सकता है कि भाई यहाँ पर रिजेक्ट कितनी हो रही है, रिजेक्ट कितनी हो रही होगी, यहाँ से जो पावर आई, यहाँ से जो पावर आई वो यहाँ पर गई है, तो उसका टोटल आंसर आएगा 229.1 वॉट रिजेक्ट करी जा रही है। इस तरीके से भी आपसे सवाल पूछे जा सकते थे। हमेशा इस तरीके से डायग्राम बनाओ, कंफ्यूजन नहीं होगा। फॉर्मूला याद रखना है, बीटा होता है, बीटा होता है टी अपॉन डेल्टा टी, क्योंकि बीटा में हम ठंडा कर रहे हैं तो टी कोल्ड यूज़ किया जाएगा। ईटा होता है एफिशिएंसी, वो होता है डेल्टा टी अपॉन टी, यहाँ पर हम हॉट चीज़ से एनर्जी लेते हैं तो ये टी एच हो जाता है। यही दो फॉर्मूले हैं, सारे सवाल ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे। एक और बहुत ही अच्छा सवाल, तो कॉन्सेप्ट तो सेम ही लगने वाले हैं। अब क्या होता है उस कॉन्सेप्ट के आगे से सवाल मॉडिफाई किया जाता है। देखो, a Carnot engine with an ideal gas as the working fluid is operated backwards to freeze water at 0 degree Celsius. इस लाइन से हमें सीधे से एक चीज़ पता चलती है, डायग्राम ज़रूर बनाएंगे कि हमारा जो टी कोल्ड है वो है 0 डिग्री सेल्सियस या फिर 273 केल्विन, इसको हम लिख देंगे। If the outside temperature is 20 degree Celsius, तो चलो हमें हॉट टेम्परेचर भी मिल गया 20 degree Celsius which is equal to 273, 83, 293 Kelvin. And the engine is driven by a 200 watt electric motor. हम्म, तो यहाँ पर जो हमारे पास इंजन चल रहा था, इंजन बेसिकली हीट इंजन था और उसको कन्वर्ट कर दिया है Refrigerator में, तब वो Refrigerator चल रहा है हमारा 200 वॉट मोटर से। Alright, find the amount of water frozen per minute, ये पार्ट इनने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर दिया। ऑलराइट, तो पहले यहाँ पर हम सिंपल सा डायग्राम बनाते हैं। हमारे पास यहाँ से कुछ क्यू एब्जॉर्ब्ड होगी और यहाँ पर हमारे पास क्यू रिजेक्टेड होगी। ओके, सबसे पहली चीज़ तो मैं बीटा डिफाइन कर देता हूँ। बीटा क्या होता है? ये होता है हमारे पास T divided by delta T. T कौन सा होता है? कोल्ड वाला है ना, T C upon delta T. इसकी वैल्यू आने वाली है two seventy three upon delta T की वैल्यू कितना है? देखो zero degree Celsius, twenty degree Celsius, difference is twenty kelvin का ये आ गया। अब यहाँ से कुछ पावर एब्जॉर्ब हो रही है, है ना, power absorb, power absorb divided by two hundred watt, क्या चीज़ है? इसका रेशियो डिवाइडेड बाय दिस, ये रेशियो क्या होता है? यही तो होता है हमारा coefficient of performance. This is equal to beta which is equal to two seventy three upon twenty. जब आप ऐसे डायग्राम बना लोगे तो आपको पता चल जाएगा बीटा क्या होता है। एक जूल मारते हैं, पाँच जूल खींच लेता है, beta is equal to five divided by one. यहाँ पर पावर जो एब्जॉर्ब हो रही थी divided by two hundred, power absorb divided by two hundred, वही हमारा बीटा होना चाहिए था। ये हमारे पास आ गया। ऑलराइट, तो यहाँ से मैं पावर एब्जॉर्ब पता कर सकता हूँ, P is equal to two seventy three multiplied by two hundred divided by twenty, तो ये कट जाता है हमारे पास टू और ये आ जाता है टू सेवन थ्री ज़ीरो वॉट, क्योंकि ये वॉट में था तो ये भी वॉट में। अब मुझे इतने वॉट मिल रहा है, पता करना है आप कितना वाटर हमारा फ्रीज हो रहा है पर मिनट। तो बहुत ही आसान है, यहाँ पर देखो हमें 80 कैलोरी पर ग्राम कुछ दी गई है वैल्यूज़, तो इसको मैं जूल पर सेकंड को कैलोरी पर सेकंड में ले आता हूँ। इतने एक्चुअली वॉट को मैं लिख देता हूँ joule per second is equal to calorie में कितना हो जाएगा, इसको 4.2 से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा two seven three zero divided by four point two calorie per second. अब यहाँ पर हमें लगाना है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। जितनी एनर्जी यहाँ से चूसी जा रही है, खींची जा रही है, वो किसके बराबर होगी? Latent heat of fusion multiplied by her second कितना मास कन्वर्ट हो जा रहा है आइस में। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा एम डॉट, या उसको एम डॉट लिख दो कुछ भी, मास की जो रेट है M dot multiplied by latent heat of fusion is equal to जो भी हमारी पावर एब्जॉर्ब आई है। तो यहाँ से मास की जो वैल्यू आ जाती है एम डॉट की हो जाती है power upon L F. Power की वैल्यू है two seven three zero divided by four point two calorie per second. L F की वैल्यू क्या है हमारे पास एट्टी कैलोरी पर ग्राम। यहाँ से देखो यूनिट्स भी अपने आप ये कट जाता है, हमारे पास आंसर आने वाला है ग्राम पर सेकंड में। और इसकी न्यूमेरिक वैल्यू आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाता है, जीरो से जीरो कट गया, ये एक्चुअली आ जाता है sixty five upon eight gram per second. क्या ये हमारा आंसर हो गया? अभी नहीं आया। हमसे पूछा है फ्रोज़न पर मिनट। अब इससे पर मिनट की बात करो, per minute is equal to sixty five upon eight multiply कर दो, ये कितना था, एक सेकंड में इतने ग्राम होता है ना, सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे मिनट में आ जाएगा, तो इसकी न्यूमेरिक वैल्यू आ जाती है four eighty seven point five gram per minute.
अगर हमारे पास इन टेम्परेचर्स के बीच में Refrigerator ऑपरेट हो रहा है और 200 वॉट उसको पावर दी जा रही है तो हर मिनट लगभग आधा किलो बर्फ़ जम सकती है। Heat Pump का ये वीडियो एक छोटा सा पार्ट था Crashup YOLO Series का, जो कि एब्सोल्युटली फ्री में अवेलेबल है। प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको चेकआउट ज़रूर करना। लेकिन उससे पहले मेरी मदद करो, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। प्लीज़ इस क्यू आर कोड को स्कैन करो, कुछ अमाउंट डोनेट करो ताकि मैं इस तरीके के और भी वीडियोज़ आपके लिए बना के ला पाऊँ। हम मिलेंगे YOLO Series.